Hello friends, you are most welcome, let's crack UPSC CSE GS with us. दोस्तों आप सभी लोग का इस चैनल में स्वागत है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम लोग का जो टॉपिक है चल रहा है इसका नाम है subject verb agreement. तो इसका हम लोग concept, previous year question, new question, doubt clearing session, supply the missing word, correction और क्विजेस सीखने वाले गए। इसका मतलब जानते हैं ओवरऑल ये एकदम कंप्लीट पैकेज है। अगर इस सेशन को आप करते हो तो आपका, अब यहाँ पे आप देखिए आपका subject verb agreement तो अपडेट होगा ही, लेकिन इसके साथ साथ क्या होगा क्या जानते हैं, नाउन, प्रोनाउन, प्रेपोजिशन, कंजंक्शन और आर्टिकल भी हम लोग यहाँ पे थोड़ा ट्राई करेंगे। इसका मतलब क्या है कि लगभग चार से पाँच टॉपिक इसमें इंक्लूड होगा। तो ओवरऑल एग्जाम की फीलिंग देना देने वाला गाइस, सभी बच्चे एंड तक कनेक्टेड रहेंगे। आ, इसके पहले गाइस कि आप लोग थोड़ा अपने ग्रुप में शेयर कर दो, मैं थोड़ा अपने बारे में बता दूं, सभी बच्चे आ जाएं, फिर हम लोग सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। Guys this is me Ghanshyam Singh and my teaching experience is more than 25 year. दोस्त मेरे जो पढ़ाने का एक्सपीरियंस है 25 ईयर से भी ज़्यादा, even you can say 27 years guys. और मैंने दो लाख से ज़्यादा स्टूडेंट को कहाँ, दिल्ली में, मुखर्जी नगर में ऑफलाइन क्लास में गाइस मैंने पढ़ाया है और मेरे बहुत से बच्चे वेरियस एग्जामिनेशन में सिलेक्टेड हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि अगर आपने Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लिया है तो आपको कुछ फ्री लाइव क्लासेज मिल जाती हैं। बट अगर आपने Subscription लिया तब आपको क्या मिलेगा, व्हाट यू विल गेट, आपको डेली लाइव क्लासेज हैं, कौन सी पेड वाली जो फ्री से बहुत ही अच्छी होती है, नेक्स्ट लेवल की क्लासेज होती है गाइज वो। Every third session doubt clearing session होता है गाइज। और जो पेड क्लास होता है उसका जो कोर्स होता है वो स्ट्रक्चर्ड होगा, इस तरह से प्री मेंस ऑप्शनल इस तरह से स्ट्रक्चर किया जाएगा ताकि आप जल्दी प्रिपेयर कर पाएँ, अच्छा प्रिपेयर कर पाएँ और एग्जाम में आप हंड्रेड परसेंट डन कर पाएँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं लाइव टेस्ट और क्विजेज होते हैं। कब? जब आप Subscription लेंगे तो लाइव टेस्ट और क्विजेज में क्या है कि ऑल ओवर इंडिया में आपकी रैंकिंग पता चलेगी कि आपकी रैंक क्या है, फिर उसके अकॉर्डिंग आप इंप्रूवमेंट पर लग जाते हैं, फिर टेस्ट होगा, फिर रैंकिंग पता चलेगी, फिर इंप्रूवमेंट होगा। तो गाइस स्लोली पता, स्लोली आप सिलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हो। Unlimited Access में क्या है, एक बार आपने Subscription लिया, इसमें प्री मेंस ऑप्शनल इंटरव्यू पूरा सी एस सी गाइज पैकेज है। और यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अगर आपने Subscription लिया तो और आपको क्या मिलेगा, इंडिया के जो top educator हैं इनके साथ प्रिपरेशन करने का मौका मिलेगा। तो गाइस आप तो जानते हैं कि अगर एजुकेटर आपका टॉप है तो यह आपको टॉप रैंकर बना सकता है, यह आपका सिलेक्शन डन करवा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको गाइस Subscription लेना पड़ता है। और Subscription लेने का दो तरीके हैं, एक तो प्लस है, तो प्लस में जो ट्वेल्व मंथ की जो फ़ी है गाइज वो कितनी है, forty four thousand five hundred fifty rupees guys. Twenty four month की जो फ़ी है ये सिक्सटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड है। इसमें ऑप्शनल Subject इंक्लूड नहीं है, ऑप्शनल का सब, Subscription आपको गाइज अलग से लेना पड़ता है। ये मेरा कोड Ghanshyam आप जरूर यूज करें।
यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये आइकॉनिक है, तो आइकॉनिक की जो ट्वेल्व मंथ की फ़ी है ये कितनी है, sixty two thousand five hundred fifty rupees. Twenty four month की जो फ़ी है ninety six thousand three hundred, thirty six month की जो फ़ी है one lakh twenty six thousand nine hundred guys. और इसमें भी ऑप्शनल नहीं है, ऑप्शनल का Subscription आपको अलग से गाइस लेना पड़ता है। लेकिन आइकॉनिक में और आपको स्पेशल क्या मिलेगा, एक आइकॉनिक गाइस टीम मिलेगी। तो ये टीम के जो मेंबर हैं वो ऑलरेडी कुछ मेंबर सीएससी के गाइस टॉप रैंकर्स रह चुके हैं, कुछ मेंबर गाइस क्या हैं सीएससी क्वालिफाइड हैं, कुछ मेंबर क्या हैं सीएससी में जो Subject से बहुत एक्सपर्ट हैं। ये आपकी टीम होगी, ये आपके साथ ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये काम करेगी डेली। गाइस जानते हैं क्या होगा, जब आइकॉनिक टीम आपके साथ काम करेगी तो फिर आपका जो नंबर वन क्या बेनिफिट होने वाला है कि जो टू से थ्री ईयर्स बिगिनिंग का इधर उधर हम भटकते रहते, कुछ पता नहीं चलता कि क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, क्या प्रॉपर वे है क्या ऑर्गेनाइज्ड वे है, ये भटकना नहीं पड़ेगा। मतलब आपका दो से तीन साल आपकी बच जाएगा। जो सिलेक्शन दो से तीन साल बाद होने वाला वो सिलेक्शन दो से तीन साल पहले हो सकता है। नंबर टू, आप टॉप रैंकर्स बन सकते हैं। नंबर थ्री, आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर कर सकते हैं। नंबर फोर, आप अपना जो सिलेक्शन है गाइस ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट डन कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको गाइस आइकॉनिक Subscription लेना पड़ता है। ये मेरा कोड Ghanshyam आप जरूर यूज करें ताकि आप मुझसे डायरेक्टली जुड़ पाएँ और मेरा जो ट्वेंटी सेवन ईयर्स का एक्सपीरियंस है आपके सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प कर पाएगा। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये, ये जो है ऑप्शनल का है, तो ऑप्शनल की जो ट्वेल्व मंथ की फ़ी क्या है twenty four thousand seven hundred fifty rupees है। ये मेरा कोड Ghanshyam आप ज़रूर अप्लाई करें ताकि जो मेरा एक्सपीरियंस ट्वेंटी सेवन ईयर्स का है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो पाएगा। अब यहाँ पे देखिए मिशन टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, अगर आप टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए बैच देख रहे हैं तो इसका गाइस बैच स्टार्ट हो चुका है। टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का भी बैच स्टार्ट हो चुका है। Compulsory English ये, ये दिसंबर में, ये मतलब बस दो या तीन दिन में बैच स्टार्ट होने वाला, बिल्कुल न्यू बैच। तो अगर आप नए बैच से पेड वाली क्लास में Compulsory English पढ़ना चाहते हैं Ghanshyam कोड का यूज करिए, आपको डिस्काउंट मिलेगा, नया बैच मिलेगा और मुझसे डायरेक्टली गाइस जुड़ पाएंगे आप। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ से हमारा टॉपिक जो है स्टार्ट होता है, क्या है, subject verb agreement, कर्ता और क्रिया के बीच संबंध। गाइस जानते हैं एक सिंपल सा फार्मूला है, बस दो फार्मूले सिंपल से हैं। एक क्या कहता है, एक कहता है कि अगर आपका जो Subject सिंगुलर है तो वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी, और अगर आपका Subject प्लूरल नंबर है तो फिर आपकी वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल नंबर होगी। बस यही इसमें ये देखना होगा था कि किन परिस्थितियों में, किन कंडीशन में कौन सा Subject सिंगुलर है और किन कंडीशन में कौन सा Subject प्लूरल है। तो आइए यहाँ से अब इसका डिटेल में स्टडी करते हैं। एक क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। चलिए मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दिया हूँ गाइस, स्टार्ट करिए। क्या लिखा है, one of my part A sons part B live in America part C no error part D guys. अब आपको लगता है अगर किसी पार्ट में एरर है तो वो पार्ट पिक करेंगे, but if you see कि किसी पार्ट में एरर ही नहीं है, then your answer will be guys D. और एक बात और, जितने बच्चे सेशन को लाइक और शेयर नहीं किए हैं, सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर गाइस, है ना, ये जरूर कर देंगे आप लोग। ये सभी बच्चे लाइक और शेयर कर देंगे। Yes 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 yes. अच्छा, सी पार्ट में है गाइस, सी पार्ट में, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं पता चल रहा है, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट लेते हैं गाइस, यहाँ पे आइए और सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे गाइस। क्या लिखा है, वन ऑफ, वन ऑफ, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दें, वन ऑफ, फिर ये प्लूरल नाउन है। तो गाइस जब वन ऑफ आएगा, यहाँ पे जब प्लूरल नाउन आएगा, ठीक है, तो ये क्या होती है, ये सिंगुलर subject होंगे। ये जो subject होगा ये सिंगुलर होगा। तो जब, जब subject ये सिंगुलर हो जाएगा तो फिर इनके साथ जो वर्ब आएगी, कौन सी वर्ब आएगी कमेंट बॉक्स में गाइस। जब ये डिफाइन हो गया कि one of, one of plural noun, ठीक है, one of plural noun singular subject होते हैं, तो फिर आपकी वर्ब क्या होगी कमेंट बॉक्स में, वर्ब क्या होगी आपकी वर्ब जानते क्या होगी, सिंगुलर होगी, सिंगुलर। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, वन ऑफ, ठीक है, वन ऑफ आया, ये देखिए प्लूरल नाउन आ गया, ठीक है। तो ये वन ऑफ हिज डॉटर्स, ये जो इतना बड़ा आपका subject है गाइस, ये पता है क्या है, ये सिंगुलर है। ये दिखने में डॉटर्स प्लूरल लग रहा होगा लेकिन है ये सिंगुलर, ठीक है। तो जब, जब, जब ये गाइस सिंगुलर है तो आपकी ये जो वर्ब आर है ये भी क्या होनी चाहिए, सिंगुलर होनी चाहिए। अभी है क्या है, प्लूरल है, फिर ये रॉन्ग है। अब यहाँ पे टू पर देखिए, वन ऑफ हिज डॉटर्स, ठीक है, ये आपका subject हो गया। अब ये one of his daughters guys, one of plus plural noun, ये subject क्या है, सिंगुलर है। तो जब गाइस subject सिंगुलर है तो आपकी ये वर्ब क्या होनी चाहिए, ये वर्ब सिंगुलर होनी चाहिए। अभी है क्या, अभी ये सिंगुलर है तो फिर ये राइट है। गाइज अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh एस, और गाइज अगर क्लियर नहीं है G N Ghanshyam Singh no, type करिए आप लोग कमेंट बॉक्स में yes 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 yes. बहुत सिंपल है, जानते हैं, बस एक आप ना, एक आप लोग दिमाग में रखिए कि वन ऑफ आया, ठीक है, वन ऑफ से सेंटेंस शुरू हुआ, प्लूरल नाउन आ गया, तो वो दिखने में तो प्लूरल दिखेगा, दिखने में नो डाउट ये ना जैसे लग रहा है हिज डॉटर्स ये प्लूरल है, लेकिन यहाँ वन है गाइस, यहाँ वन है। तो, तो अब एक ये भी कॉन्सेप्ट है कि प्रेपोजिशन के पहले, ये ऑफ क्या है, प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन के पहले ही subject होता है गाइस। तो अब प्रेपोजिशन के पहले वन है तो फिर ये सिंगुलर है, तो फिर ये वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। इस तरह से भी क्लियर है। अब क्लियर हुआ गाइस, सबका क्लियर। चलिए जरा क्वेश्चन पे क्या है, ये देखिए गाइस वन ऑफ, ठीक है, वन ऑफ आ गया और उसके बाद प्लूरल नाउन आ गए। तो ये जो इतना बड़ा आपका subject दिख रहा है, ये पूरा कंप्लीट subject है, जानते हैं ये कंप्लीट subject क्या है कमेंट बॉक्स में, Complete subject guys singular number है, है ना। तो फिर आपकी जो ये वर्ब होनी चाहिए, ये वर्ब, ये, ये वर्ब आपकी क्या होनी चाहिए, सिंगुलर होनी चाहिए। अभी है क्या ये, अभी ये प्लूरल है, अभी ये लिव क्या है, लिव वर्ब प्लूरल है। इसका मतलब क्या है कि पार्ट सी में क्या है, पार्ट सी में एरर है, है ना। अगर हमको केवल एरर पार्ट, अ, करना हो पिक तो सी है। मेंस के आंसर राइटिंग करिए सभी लोग कमेंट बॉक्स में, yes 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 yes. Mains के आंसर राइटिंग गाइस कमेंट बॉक्स में मेंस के answer writing, yes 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 yes. हाँ गाइस बिल्कुल ठीक है। जानते हैं क्या है, ये जो लिव है ना, लिव, इसको जब मेंस के आंसर राइटिंग आप करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, लिप्स हो जाएगा। यस लगा के क्या कर देंगे, अब ये सिंगुलर हो गया गाइस। अब ये वो आपकी वर्ब क्या हो गई, सिंगुलर हो गई। अच्छा एक चीज़ और ध्यान देंगे, इसका स्क्रीनशॉट सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। और पीडीएफ के लिए गाइस, पीडीएफ के लिए, पीडीएफ के लिए तो देखिए नंबर है, अ, nine six two five, nine six two five eight triple one two five, यहाँ पर आपको मिलेगा। व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ गर्ल्स और बॉयज़ के ग्रुप बिल्कुल अलग अलग है, यहाँ आपको मिलेगा। दूसरा क्या है, टेलीग्राम ग्रुप है, let's crack UPSC CSE Hindi, I repeat let's crack UPSC CSE Hindi, ये टेलीग्राम ग्रुप यहाँ पे मिलेगा। और इंग्लिश विद Ghanshyam सर, ये भी टेलीग्राम ग्रुप है, पीडीएफ यहाँ पर भी अवेलेबल होंगे गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्या करेंगे, मैंने आपकी टाइम स्टार्ट कर दी गाइस। क्या लिखा है, one of my desires are to become part B और doctor part C no error part D. क्या करेंगे, अब तो, अब तो डन है गाइस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो बिल्कुल आपका डन है। चलिए चलिए स्टार्ट करिए, yes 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 comment box में सभी बच्चे, yes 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 yes, ठीक है। अच्छा बी पार्ट में तो गाइस जो बच्चे कहते हैं बी पार्ट में एरर है, एक बार मेंस के आंसर राइटिंग हो जाए, मेंस के answer writing, yes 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 guys. तो आप लोग ये कह रहे हो कि सर ये देखिए, ये जो one of my, one of my desires है, ये इतना बड़ा जो Subject है, ये आपका इतना बड़ा जो गाइस Subject है, ये Subject का नंबर क्या है, सिंगुलर है। क्योंकि मैंने अभी बताया, कई तरह से मैंने समझा दिया। देखिए एक तो ये ऑफ प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन के बाद ना ऑब्जेक्ट होता है, Subject नहीं होता। प्रेपोजिशन के पहले Subject, तो फिर पहले तो वन है, जब पहले वन है तो वन तो सिंगुलर है, तो फिर जब वन सिंगुलर है तो आपकी ये वर्ब क्या होनी चाहिए, ये वर्ब भी क्या होनी चाहिए, सिंगुलर होनी चाहिए। या ऐसे समझिए कि वन ऑफ, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है कि वन ऑफ जो ये, ये प्लूरल नाउन आएगा, ये पूरा Subject, इतना बड़ा Subject सिंगुलर होगा, इसके बाद जो वर्ब आएगी ये वर्ब भी क्या होगी, ये सिंगुलर होगी। अभी है क्या आर, आर गाइज प्लूरल है, तो पता है आर को आपको क्या करना पड़ेगा, आर को आपको रिप्लेस करना पड़ेगा कमेंट बॉक्स में।
कमेंट बॉक्स में guys. Yes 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 guys, is होगा, इज इज। सबका क्लियर? अगर गाइस क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh नो। वैसे मैं और क्वेश्चन करा रहा हूँ गाइस, मैं इस पर और भी प्रैक्टिस कराता हूँ। चलिए यहाँ पे आइए, क्या करेंगे, मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दी गाइस। क्या लिखा है, one of the terrorist part A, part A of the Kashmir, of the Kashmir valley part B are shot dead, part C no error part D. क्या करेंगे अब की डन करिए आप लोग, hundred percent, hundred percent guys question done करिए। I you can do, you all can do, आप सभी कर सकते हो guys. Come on come on, yes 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 yes. किस पार्ट में? अच्छा सी में, सी में है गाइस, बिल्कुल बिल्कुल आपका आंसर गाइस बिल्कुल राइट है। अभी मैं आपको बताता हूँ, देखिए मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूँ थोड़ा। वन ऑफ आ गया, ठीक आने दीजिए, one of the plural noun यहाँ तक ये भी ठीक है, ऑफ द कश्मीर वैली। अब गाइस पता, अब इतना बड़ा आपका Subject है, one of the terrorists of the Kashmir valley, इतना तो गाइस जानते हैं, मैंने अभी बताया था कि वन ऑफ द जो ये टेररिस्ट आ रहा है, इतना बड़ा Subject ये, ये यहाँ वैली तक, ये Subject जो है, ये Subject आपका, इसका गाइस नंबर क्या है कमेंट बॉक्स में, इसका नंबर क्या है, Subject नंबर क्या है गाइस कमेंट बॉक्स में, सिंगुलर है, है ना, सिंगुलर है। तो फिर ये जो वर्ब आएगी, ये जो वर्ब आएगी इसका नंबर भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। अभी है क्या ये गाइस, अभी, अभी ये प्लूरल है, तो फिर पता है आपको आर को रिप्लेस करना पड़ेगा किससे, कमेंट बॉक्स में, इज से। ठीक है, डन गाइस, क्वेश्चन डन है। चलिए अब यहाँ पे क्या करेंगे आप, देखिए क्या लिखा है, he is, he is one of my brothers who are appearing for I S, for P C S part C no error part D. क्या करेंगे आप, yes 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 guys comment box में, yes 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 yes. अच्छा सी में एरर है, आप लोग कह रहे हो सर सी में एरर है, ठीक है ठीक है ठीक है, क्या कर देंगे, अच्छा आर को रिप्लेस करके इज कर दें, ठीक है। चलिए मैं एक बार गाइस कॉन्सेप्ट कराता हूँ, ये ना ये प्रीवियस कॉन्सेप्ट नहीं है, ये थोड़ा चेंज है गाइस, ये थोड़ा चेंज है। कैसे मैं अभी क्लियर कर रहा हूँ गाइस। पहले यहाँ पे आइए, पहले एक कॉन्सेप्ट लीजिए गाइस, यहाँ पे पहले कॉन्सेप्ट लीजिए। देखिए क्या लिखा है गाइस, ये लिखा है कि सिंगुलर Subject, मेरी बात ध्यान दें guys, singular subject plus singular verb, फिर वन ऑफ है। प्रीवियस कॉन्सेप्ट गाइस क्या था कि ये सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब थी नहीं, वन ऑफ से स्टार्ट था। लेकिन ये कहा जा रहा है, अब यहाँ पे देखेंगे गाइस, ये सिंगुलर Subject फिर ये सिंगुलर वर्ब, इसके बाद अगर वन ऑफ आता है, वन ऑफ आ गया, ठीक है, वन ऑफ आ गया, प्लूरल नाउन आ गया, तो, तो फिर उसके बाद ये जो रिलेटिव प्रोनाउन आएगा, इसके बाद की जो वर्ब होगी, अब ये जो वर्ब होगी गाइस, ये, ये पता है ये वर्ब क्या होगी, अब ये प्लूरल होगी, अब ये प्लूरल होगी गाइज, अब ये प्लूरल हो तो क्या नहीं सिंगुलर नहीं होगी, तो फिर क्या फर्स्ट वन क्या है गाइज, रॉन्ग है। अब देखिए क्या है, singular subject singular verb one of, one of my friend. अब ये जो हु से, हु से जो स्टार्ट हो रहा है ये गाइज क्या होगा, ये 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 अब जानते गए ये सी के लिए तो ठीक है, सी के लिए इज ठीक है, लेकिन ये जो one of my friend start हो रहा है गाइज, माय फ्रेंड। अब यहाँ पे देखिए गाइज ये हु कौन है गाइज, मैंने आपको पहले भी समझाया कि ये हु कौन होता है जो इसका एंटीसीडेंट गाइज, तो एंटीसीडेंट में क्या है, ये फ्रेंड्स है ना गाइज, ये ये क्या है, माय फ्रेंड्स है ना, तो ये फ्रेंड्स प्लूरल है, तो इसका मतलब हु क्या हो गया, प्लूरल हो गया। जब ये हु प्लूरल हो गया तो फिर यहाँ वर्ब क्या होनी चाहिए, वर्ब प्लूरल होनी चाहिए। अभी है क्या, प्लूरल है तो राइट है गाइज, ये राइट है। कॉन्सेप्ट कहीं प्रॉब्लम कर रहा है तो बताइए। अगर गाइज क्लियर नहीं है, क्योंकि इसके पहले आप जब वन ऑफ कर रहे थे, वन ऑफ कर रहे थे तो वहाँ मैंने क्या बताया आपको, सिंगुलर लेना पड़ेगा, लेकिन यहाँ वन ऑफ आया है तो आप प्लूरल लेना पड़ेगा। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है गाइज? अभी आप जब प्रीवियस कॉन्सेप्ट देखेंगे, यहाँ पर, यहाँ पे अभी आप प्रीवियस कॉन्सेप्ट देखिए गाइज, यहाँ पे जानते हैं, यहाँ पे ये यहाँ पे आइए, यहाँ पे जब आप प्रीवियस वाला कॉन्सेप्ट, हाँ गए यहाँ पे देख रहे थे, तो जो ये प्रीवियस कॉन्सेप्ट था ये वन ऑफ से स्टार्ट था। रुकिए मैं थोड़ा सा एक बार डस्ट करूँ, तब आपको ना डिफ्रेंशिएट करने में मज़ा आएगा और एग्जाम में क्वेश्चन आप डन कर पाओगे। यहाँ से ना क्वेश्चन आता गए, यहाँ से क्वेश्चन आता है, इवन एसए में भी आपको करना पड़ेगा। कोई फैक्ट्स आप राइट कर रहे हो तो यहाँ करना पड़ेगा, ये ये कॉन्सेप्ट आपको लेना पड़ता है। तो गाइस यहाँ पे क्या था, ये वन ऑफ से ही स्टार्ट था, ये देख रहे हैं one of plus plural noun था, वन ऑफ, ये वन ऑफ से स्टार्ट था, देखिए वन ऑफ हिज डॉटर, ठीक है, वन ऑफ से स्टार्ट था। लेकिन जो ये वाला कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे देख रहे हैं गाइस, यहाँ पे जो ये वाला कॉन्सेप्ट आप देख रहे हैं, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे वन ऑफ तो है, लेकिन वन ऑफ से पहले भी एक subject और एक वर्ब रन कर रहा है। वन ऑफ तो है, तो गाइस जब वन ऑफ आएगा, one of plus plural noun आएगा, आगे रिलेटिव प्रोनाउन आया, लेकिन उसके पहले ये सिंगुलर वर्ब और सिंगुलर subject आएगा, तो फिर ये रिलेटिव प्रोनाउन के बाद वाला ये जो वर्ब होगी गाइस, ये वर्ब का नंबर क्या होगा, ये वर्ब का नंबर गाइस प्लूरल होगा, प्लूरल। <coughs> तो क्या नहीं होगा, सिंगुलर नहीं होगा। सबका क्लियर? अब तो क्लियर हो गया ना कि जो प्रीवियस कॉन्सेप्ट था गाइस, प्रीवियस कॉन्सेप्ट में क्या था कि वन ऑफ से ही सेंटेंस स्टार्ट हो रहा था, वन ऑफ से। यहाँ पे क्या है कि वन ऑफ के पहले सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब भी है। जब वन ऑफ के पहले सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब होगा तो फिर वन ऑफ के बाद जो रिलेटिव प्रोनाउन हु आ जाए, दैट आ जाए, इसके बाद की जो वर्ब होगी क्या होगी गाइज, वो प्लूरल होगी, क्या नहीं होगी, सिंगुलर नहीं होगी, ये प्लूरल राइट है। अब जरा अपने क्वेश्चन पर आइए, यहाँ पे क्वेश्चन है, अब देखिए ये गाइस कैसे स्टार्ट हो रहा, he is one of my brothers. अब देख रहे हैं ये प्रीवियस कॉन्सेप्ट क्या था कि वन ऑफ माय ब्रदर्स था, तब हम लोग सिंगुलर ले रहे थे, तब हमारी वर्ब सिंगुलर हो रही थी। लेकिन यहाँ वन ऑफ माय ब्रदर्स के पहले क्या है, ये सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब ही है। तो जब, जब वन ऑफ, वन ऑफ के पहले सिंगुलर subject, सिंगुलर subject और सिंगुलर वर्ब आएगा तो फिर वन ऑफ के बाद जो ये रिलेटिव प्रोनाउन आएगा इसके बाद ये वर्ब क्या होगी गाइस, ये वर्ब प्लूरल होगी। क्यों? क्योंकि ये जो हु है ना, हु यहाँ पे देखिए हु के पहले ये जो माई ब्रदर्स है गाइस, ये माई ब्रदर्स ये प्लूरल है तो हु प्लूरल है, तो फिर यहाँ पे वर्ब क्या हो जाएगी, प्लूरल होगी। और यहाँ पे वर्ब प्लूरल है तो फिर पता है यहाँ पे क्या है गाइस, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे नो एरर है, नो एरर है, कोई भी एरर नहीं है गाइस। क्लियर हुआ, क्लियर हुआ कि नहीं पहले बताइए। इसके पहले वाला कॉन्सेप्ट में ही इज नहीं आ रहा था, सीधा आपका सेंटेंस कहाँ से स्टार्ट हो रहा था, आपका सेंटेंस जो स्टार्ट हो रहा था वो वन ऑफ था। अभी मैं एक बार आपको मैं और दिखा दूं तो आपको काफ़ी क्लियर होगा। गाइस देखिए ये आपका प्रीवियस सेंटेंस है, देख रहे हैं, ये देखिए ये वन ऑफ से स्टार्ट हो रहा था। अब की क्या है कि वन ऑफ के पहले एक सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब आ रही है, इसमें तो कहीं हु वगैरह भी नहीं था, कहीं हु दैट विच था ही नहीं, सीधा वन ऑफ से स्टार्ट हो गया, सिंगुलर वर्ब लिया बिल्कुल। लेकिन अगर, अगर गाइज वन ऑफ आया, आने दीजिए, लेकिन वन ऑफ के पहले सिंगुलर subject आ गया, सिंगुलर वर्ब आ गई और यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन हु आया, तो फिर ये वर्ब आपकी क्या होगी, ये वर्ब अगर प्लूरल है तो फिर ठीक है ये पार्ट, अगर प्लूरल नहीं है तो यहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट करना होगा। क्लियर? अगर गाइज क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं है तो G N Ghanshyam Singh N type करिए आप लोग। और सभी बच्चे सेशन गाइज पता है, सभी बच्चे सेशन को लाइक और अपने सभी ग्रुप में शेयर जरूर कर देंगे। गाइज आप लोग भूल जाते हो, आप लोग भूल जाते लेकिन आप लोग लाइक कर दीजिए, ठीक है। चलिए अब गाइज जरा क्वेश्चन लीजिए क्या लिखा है, मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर देता हूँ। गाइज क्या लिखा है, this is, this is one of the best novel that have appeared this year. ये आपका क्वेश्चन गाइज, आपको पता है इसमें करना क्या है। यहाँ पे आप देखेंगे जो अंडरलाइन पार्ट है गाइज, ये पार्ट, इसी को अगर आपको लगता है ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है तो आप ए बी या सी किसी में से ले सकते हैं। बट अगर आपको लगता है कि नहीं ये ठीक है तो फिर आपका ऑप्शन डी होगा, नो इंप्रूवमेंट। चलिए स्टार्ट करिए, चलिए गाइस, चलिए चलिए चलिए, yes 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 yes, ठीक है ठीक है ठीक है गाइस, डी ले लें, डी ऑप्शन। गाइस जानते हैं सही ऑप्शन क्या है, सही ऑप्शन बिल्कुल डी है। क्यों? क्योंकि वन ऑफ से स्टार्ट हो गया, ठीक है चलने दीजिए। तो गाइज वन ऑफ से स्टार्ट हो गया, यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन दैट लगा है, लेकिन इसके पहले क्या है, सिंगुलर Subject और सिंगुलर वर्ब भी है। तो फिर पता है गाइस, फिर, फिर ये दैट के बाद ये जो वर्ब आएगी, कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोग, दैट के बाद जब ये वर्ब आएगी इसका नंबर क्या होगा, सिंगुलर और प्लूरल। अगर गाइस सिंगुलर होगा तो एस टाइप करिए, और अगर प्लूरल होगा तो पी टाइप करिए कमेंट बॉक्स में। दैट के बाद जो ये वर्ब आएगी उसका नंबर क्या होगा, yes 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 guys जानते हैं प्लूरल होगा, बिल्कुल ठीक आप कह रहे हो प्लूरल नंबर ही होगा। तो फिर प्लूरल तो है, फिर, फिर गाइस प्लूरल ही तो है, हैव क्या है, प्लूरल है, राइट है। और जानते हैं अभी अगर आप इस ऑप्शन पे आएँगे, that appeared this year, this year में गाइस जानते हैं क्या होता है, दिस ईयर में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है, लेकिन जैसे ही आप ना ये दैट लगाएँगे आपका हैव भी हट जाएगा, ये सिंपल पास्ट हो जाएगा, तुरंत रॉन्ग। दिस ईयर के लिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है, जैसे ही आप दैट लगाएँगे तो दैट जब लगाएँगे तो ये दैट हैव दोनों हट जाएगा, तो फिर पता है आपका ये, ये दैट अपीयर्ड हो जाएगा, तो दिस ईयर में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है, ये रॉन्ग हो जाएगा। दैट हैज तो होगा नहीं, क्योंकि वन ऑफ के बाद, वन ऑफ, वन ऑफ के बाद अगर यहाँ रिलेटिव प्रोनाउन आया और यहाँ सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब है, गाइस यहाँ वर्ब क्या होगी, वर्ब हमारी प्लूरल होगी, लेकिन जैसे हम इसको लेंगे सिंगुलर हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। और ये तो कुछ बनता ही नहीं, ये तो कुछ है नहीं, इसका मतलब हमारा राइट आंसर क्या है गाइस, राइट आंसर डी है। अगर क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और गाइस अगर क्लियर नहीं है जी एन Ghanshyam Singh नो। चलिए कमेंट बॉक्स में yes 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 yes. चलिए फिर क्वेश्चन लीजिए, क्या लिखा है, K L Rahul is one of the players who has been selected for the test match. Part C है, नो एरर, पार्ट डी है। अब तो कर पाओगे होपफुली ना, अब आप लोग कर पाओगे, मैक्सिमम बच्चे कर ले जाएँगे। चलिए स्टार्ट करिए, कहाँ पे एरर है, कहाँ पे एरर है कि no error guys? Yes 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 guys, hurry up, your time is going to finish, आपका समय समाप्त होने वाला है, hurry up. Yes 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 guys, जानते हैं कहाँ पे एरर है? देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, एरर पार्ट बी है, एरर पार्ट आपका बिल्कुल बी है गाइस, बी पार्ट में एरर है, बी पार्ट में एरर है। क्या है देखिए ध्यान देंगे, वन ऑफ तो स्टार्ट हो गया, वन ऑफ आया, ठीक है, रिलेटिव प्रोनाउन आ गया, लेकिन वन ऑफ के पहले देख रहे हैं सिंगुलर Subject और सिंगुलर वर्ब भी आया, तो जब वन ऑफ के पहले सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब आएगा तो फिर वन ऑफ वाला जो ये पार्ट चलेगा रिलेटिव प्रोनाउन तक, ये जो Subject बनाएगा ये, ये आपका Subject गाइस क्या होता है, ये Subject आपका होता है प्लूरल, है ना, ये Subject प्लूरल। तो यहाँ पे जो वर्ब है इस वर्ब को भी क्या करना पड़ेगा, प्लूरल। अभी है क्या सिंगुलर, तो गाइस यहाँ पे क्या हैज रॉन्ग है, क्या करेंगे आप, हैज को रिप्लेस करेंगे किससे, कमेंट बॉक्स में रिप्लेस करिए, हैज को रिप्लेस करना पड़ेगा किससे guys, yes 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 yes, have से करना पड़ेगा बिल्कुल, ये हैव बीन सेलेक्टेड, ये ठीक है for the test match. Clear? अगर गाइस क्लियर है तो जी वाई टाइप करेंगे Ghanshyam Singh एस, और अगर क्लियर नहीं है जी एन Ghanshyam Singh नो।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छा ठीक है। तो जिन बच्चों को क्लियर नहीं, मैं और क्वेश्चन करा रहा हूँ। चलिए यहाँ पे क्या लिखा है, he was, he was part A one of the greatest जजेस part B that has ever lived part C no error part D. चलिए अब करिए, अब, अब तो डन करिए hundred percent guys. Yes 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 yes, your time is going to finish guys. Come on come on come on, start करिए, स्टार्ट करिए, स्टार्ट करिए गाइस, स्टार्ट करिए। Yes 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 guys, हाँ गाइस स्टार्ट करिए। Yes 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 yes, कहाँ पे? सी पे, बिल्कुल ठीक है गाइस, एकदम आपका गाइस एकदम राइट है। ये सी में एरर है, देख रहे हैं क्या, singular subject singular verb, one of से स्टार्ट हुआ, रिलेटिव प्रोनाउन आया। तो गाइस जब singular subject singular verb one of से स्टार्ट होगा रिलेटिव प्रोनाउन, तो इसके बाद की जो ये वर्ब होगी गाइस, ये वर्ब क्या होगी कमेंट बॉक्स में, ये जो वर्ब दिख रही है ये वर्ब क्या होगी कमेंट बॉक्स में guys. Yes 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 guys, जानते हैं ये प्लूरल होगी। अभी है क्या, अभी ये सिंगुलर है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिंगुलर को रिप्लेस मतलब हैज को रिप्लेस कर देंगे, क्या कर देंगे कमेंट बॉक्स में, yes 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 guys जानते हैं क्या कर देंगे, हैव कर देंगे। डन डन। चलिए मैं एक दो क्वेश्चन और लेता हूँ, चलिए गाइस स्टार्ट करिए। तो क्या है, मैं और पक्का करता हूँ गाइस, जानते हैं ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में ना, ये वेरियस एग्जामिनेशन में पूछे गए जाए, सीएससी और अदर एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चन है। क्या लिखा है guys, what is written, she is one of the part A best mothers part B that has ever lived part C no error part D. बहुत सिंपल, एकदम लड्डू हो गया ये क्वेश्चन तो एकदम गाइस लड्डू हो गया। चलिए चलिए चलिए, yes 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 yes, किस में, सी पार्ट में, सी में, ठीक है। देखिए ये तो पक्की बात है कि सी में एरर है, दैट हैज एवर लिव्ड, इसी में एरर है गाइस। अब मैं बहुत एक्सप्लेन नहीं करूंगा, अब हो गया, अब डन कर सकते हैं। चलिए मेंस के आंसर राइटिंग करिए, क्या करेंगे, yes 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 guys, yes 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 yes, हाँ ठीक है, जानते हैं क्या करेंगे, बिल्कुल आप सही कह रहे हो, हैज को रिप्लेस कर देंगे किससे, हैज को हैव से रिप्लेस कर देंगे। जो हैज आया ना, इसके प्लेस पे क्या हो जाएगा, इस हैव हो जाएगा। क्यों, क्योंकि singular subject singular verb one of से स्टार्ट हुआ, तो ये जो, ये जो रिलेटिव प्रोनाउन है इनके बाद जो वर्ब आएगी इस वर्ब का नंबर क्या होगा, प्लूरल। अभी है क्या, सिंगुलर, प्लूरल कर दिए, राइट, हो गया डन। चलिए चलिए गाइस फिर एक क्वेश्चन ले लीजिए, लास्ट क्वेश्चन डन करिए। क्या लिखा है, he is one of those writers part A who have won, who have won acclaim the world over part C and error part D. चलिए स्टार्ट करिए, क्या करेंगे, Yes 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 guys, चलिए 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 चलिए, यस यस यस, वही तो है जो मैंने अभी पढ़ाया था, ध्यान से देखेंगे कर पाएँगे। नो एरर, नो एरर ले लें, डी ले लें, डी पार्ट। गाइस चलिए मैं एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या लिखा है। ही, ही इज, ठीक है, one of those writers who, guys जानते हु है वन अक्लेम, एकदम राइट है ये, एकदम राइट है। कैसे देखिए, ये one of those writers who वाला पार्ट, फिर यहाँ, यहाँ ये subject सिंगुलर, ये वर्ब सिंगुलर, तो वन ऑफ वाला जो हु वाला पार्ट है ये, ये प्लूरल हो जाएगा। ये यहाँ पे ये जो आपका पूरा subject होगा, ये, ये subject, this subject will be in plural number. तो फिर क्या वर्ब क्या होनी चाहिए, वर्ब आपकी क्या, ये जो वर्ब है इसका नंबर क्या होना चाहिए, प्लूरल। अभी है क्या, ऑलरेडी प्लूरल ही है, तो फिर क्या है, फिर ठीक है, फिर नो एरर, फिर नो एरर गए, डन। अगर डन है तो जी वाई Ghanshyam Singh एस, और अगर डन नहीं गए G N Ghanshyam Singh no type करिए कमेंट बॉक्स में, yes yes x yes yes x yes yes guys. चलिए चलिए जरा क्वेश्चन लीजिए, तो फिर मैं टाइमिंग आपकी स्टार्ट कर दिया हूँ गाइस। क्या लिखा है, सेक्सुप्लेट। गाइस ये पता है, ये वर्ड आपके बहुत काम का है। <laughs> ये, इस वर्ड को समझाया भी गया है, इस वर्ड को समझाया भी गया है। Sextuplet is one of the six children और animals part, part B that are born to one mother at the same time, part C no error, part D. बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर दिया गया इस सेक्सुप्लेट को एक्सप्लेन कर दिया गया है कि सेक्सुप्लेट को कहा गया है कि यह एक वो चीज़ होता है, वो, वो चिल्ड्रन भी हो सकता है, मतलब चाइल्ड भी हो सकता है या एनिमल भी हो सकता है, that are born to one mother, एक ही माता से एक समय में जब छह बच्चे जन्म लेते हैं तो उस, उस एक बच्चे को क्या कहा जाता है, समझ में आ रहा है, ये फैक्ट्स है। उस एक बच्चे को क्या कहा जाता है, सेक्सटुप्लेट। क्लियर? किस पार्ट में एरर है, किस पार्ट में एरर है गाइस, या नो एरर है? Yes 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 guys जल्दी करिए। नो एरर है, नो एरर है, बिल्कुल आपका आंसर राइट गाइस डी है। क्यों? देखिए सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब यहाँ तक ठीक, वन ऑफ से स्टार्ट हुआ ये यहाँ तक ठीक है, वन ऑफ से स्टार्ट हो गया, प्लूरल नाउन भी ले लिया। अब ये दैट रिलेटिव प्रोनाउन, दैट के बाद ये अप, गाइस पता है ये, ये one of the six children are animals, ये प्लूरल subject है, ये subject का आपका प्लूरल हो गया तो दैट प्लूरल है, तो फिर, फिर वर्ब क्या होनी चाहिए गाइस, ये जो वर्ब दिख रही है, एक सेकंड मैं डस्ट करता हूँ थोड़ा तो आपको क्लीन दिखेगा। अब जानते हैं ये जो वर्ब दिख रही है ना, ये, ये जो वर्ब है, ये वर्ब होनी क्या चाहिए, प्लूरल। अभी है क्या, अभी भी तो प्लूरल है गाइस, आर तो प्लूरल ही होता है ना, अभी भी ये प्लूरल है। इसका मतलब गाइस क्या है पता है, ये नो एरर है, नो एरर है, डन हो गया, डन हो गया गाइस।
चलिए अब, अब जरा ध्यान देंगे, कॉन्सेप्ट चेंज है तो पहले क्वेश्चन होगा, पहले क्वेश्चन ट्राई करिए, कॉन्सेप्ट चेंज है थोड़ा। चलिए चलिए चलिए, क्या लिखा है, one of, one of the boys part A who always give the correct answer, correct answer are Pappu, part C no error part D. क्या करेंगे? यस यस, आपकी <laughs> चेंज है। अभी मैं तीनों कॉन्सेप्ट ना, मतलब वन आपको लेकर आपके थ्री कॉन्सेप्ट हो गए हैं। अभी मैं सबको क्लियर करूंगा, लेकिन आपको कनेक्टेड रहना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि जो कॉन्सेप्ट हैं वन आपको लेकर एकदम क्लियर हो जाए तो आपको कनेक्टेड रहना पड़ेगा। गाइस जानते हैं क्या करेंगे, ये देखिए हु से स्टार्ट है, ठीक है, तो क्या करेंगे, ये, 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 ये प्लूरल ठीक है गाइस, ये प्लूरल ठीक है। चलिए एक बार जरा कॉन्सेप्ट हो जाए। यहाँ पे आइए गाइस, क्या लिखा है ध्यान देंगे। अब जरा यहाँ पर ना, यहाँ पर आप अपने कॉन्सेप्ट को देखेंगे, अभी आपका क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या है, वन ऑफ, ध्यान देंगे वन ऑफ, ठीक है, फिर plural noun, relative pronoun, for example that हो गया, हु हो गया, विच हो गया, आगे प्लूरल वर्ब होगी, यहाँ तक ये तो हम लोग पढ़े थे, लेकिन उसके बाद फिर सिंगुलर वर्ब आती है। यही आपको समझना पड़ेगा, यही आपको समझना पड़ेगा कि अब तक तो हम लोग कह रहे थे प्लूरल वर्ब, अब कह रहे हैं सिंगुलर वर्ब, लेकिन स्ट्रक्चर भी तो चेंज है। स्ट्रक्चर का क्या चेंज है, पहले क्या हो रहा था, इसके पहले वाला जब आप प्रीवियस कर रहे थे तब पता है क्या हो रहा था, प्रीवियस में क्या हो रहा था, यहाँ पे अब देखिए क्या है, one of the, one of the girls who always give the correct answer, ये हो गया ना। अब ये इज आएगा, इज आएगा, इज रिया, इज रिया, ऐसा क्यों हो रहा? अच्छा पता है जो हम लोग प्रीवियस वाला कर रहे थे, प्रीवियस वाला ऐसे कर रहे थे, अभी देखिए यहाँ पे प्रीवियस वाला जो स्टार्ट हो रहा था, प्रीवियस वाला ये कैसे था कि रिया मतलब क्या, सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब, ये एक subject एक वर्ब यहाँ कंप्लीट था, तो जो ये वन ऑफ वाला आ रहा था रिलेटिव प्रोनाउन के साथ, ये प्लूरल था, ये प्लूरल था। अब की क्या हो रहा है जरा इस पे देखिए, इसमें क्या है कि वन ऑफ, ये वन ऑफ वाला गाइज पार्ट है, ये अगर यहाँ से आप समझना चाहें समझ सकते हैं, ये पार्ट यही तो है, ये यही पार्ट है गाइज, ये, ये देखिए ये यही पार्ट है, one of the girls who give, तो one one all the girls who always give, ये तो ठीक ही है, ये तो ठीक, ये तो एकदम मैच कर गया। अब आपका क्या है पता है, इस, इस तरह के, इस तरह के स्ट्रक्चर में क्या है कि यहाँ जो ये, ये सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब पहले आ रहा था, इसमें क्या है कि जो सिंगुलर वर्ब और सिंगुलर subject ये बाद में आ गया, बस इतना डिफरेंस है, चीज वही है, चीज वही है, बस इतना स्ट्रक्चर चेंज है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन की बात नहीं। तो वन ऑफ वन ऑफ ये तीसरा चल रहा है और यही लास्ट है, वन ऑफ वन ऑफ लेकर ये तीन कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये थर्ड वन है गाइस, अभी मैं ना तीन थ्री को एक साथ और दो और ओनली के साथ आएगा, सबको एक साथ क्लियर करूंगा, लेकिन आप लोग कनेक्टेड रहिए, एंड तक कनेक्टेड रहेंगे। तो ये क्या है कि अगर, अगर guys one of plural noun आया, रिलेटिव प्रोनाउन आया, ठीक है, तो पिछला कॉन्सेप्ट पता है यहीं तक था। अब क्या कह रहा है कि उसके बाद भी वर्ब आएगी, तो फिर वो वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। ये जो दैट रिलेटिव प्रोनाउन वाला वर्ब है, ये वर्ब प्लूरल है, रिलेटिव प्रोनाउन का वर्ब गाइस, ये वर्ब, ये, ये, ये रिलेटिव प्रोनाउन हो गया, ये वर्ब तो प्लूरल है, लेकिन इसके बाद जो वर्ब आएगी ये सिंगुलर होगी, और यहाँ आपका subject भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। क्लियर हुआ? अगर गाइस क्लियर हुआ तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं गए G N Ghanshyam Singh no type करिए कमेंट बॉक्स में। और सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे। और सेशन को जितने बच्चों ने लाइक और शेयर नहीं किया है, प्लीज़ सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर अभी कर देंगे तुरंत। आप लोग गाइस पता है यू फॉरगेट, भूल जाते हो आप। क्लियर हुआ? अब जरा अपने प्रीवियस क्वेश्चन पर आइए गाइस, यहाँ पर ये हमारा क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है ये गाइस, ये कह रहा है कि वन ऑफ द बॉयज़, ठीक है चलने दीजिए, हु ऑलवेज गिव, यही तो हम लोग पढ़ रहे थे, यही पढ़ रहे थे ना कि one of, one of plural noun के बाद जो रिलेटिव प्रोनाउन आएगा, इसके बाद जो वर्ब आएगी ये वर्ब प्लूरल होगी। क्यों? क्योंकि ये जो हु कौन है, ये, ये, ये guys one of the boys है, तो व-, तो हु होता क्या है, अपना एंटीसीडेंट होता है। तो जब इसका एंटीसीडेंट प्लूरल है तो फिर, तो फिर हु क्या है गाइज, हु प्लूरल है, तो फिर हु प्लूरल है मतलब subject प्लूरल, तो फिर ये वर्ब क्या होगी, ये वर्ब प्लूरल होगी। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन ये जो चल रहा है द करेक्ट आंसर, ये जो नेक्स्ट वर्ब आ रही है यह वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। क्यों? क्योंकि यह पप्पू के लिए, और पप्पू, पप्पू गाइस क्या है, पप्पू सिंगुलर है, सिंगुलर है। क्लियर हुआ? अब क्लियर हुआ? अब अगर गाइस क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए Ghanshyam Singh यस, अभी भी नहीं क्लियर है जी एन टाइप करिए Ghanshyam Singh नो। और वन ऑफ, वन ऑफ लेकर हम लोग कितने कॉन्सेप्ट पढ़े, थ्री। मैं ऑल द थ्री को क्लियर करूंगा, लेकिन आप कनेक्टेड रहिएगा, ठीक है। चलिए जरा एक क्वेश्चन और लीजिए। हाँ गई स्क्रीन, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। एक क्वेश्चन यहाँ लीजिए, क्या है ये गाइस, क्या लिखा है, one of the students part A who have not joined part B are Pappu part C no error part D. चलिए क्या करेंगे आप, बहुत सिंपल है गाइस, एकदम सिंपल, अब कर सकते हो आप। अरे पता है ये वन ऑफ वाला वही वाला है, बस स्ट्रक्चर चेंज करके जो, जो गाइज पता है इसके पहले हम लोग जो पढ़ रहे थे, इसके पहले क्या पढ़ रहे थे, सिंगुलर subject. मेरी बात ध्यान देंगे, इसके पहले हम लोग पढ़ रहे थे सिंगुलर subject, ठीक है, फिर प्लस सिंगुलर वर्ब, plus singular verb. इसके बाद हम लोग पढ़ रहे थे वन ऑफ, ये प्रीवियस, प्रीवियस वाला कॉन्सेप्ट यही था, इसके बाद था वन ऑफ। इसमें क्या है, इसमें गाइज क्या है, ये पता है, ये जो सिंगुलर Subject और सिंगुलर वर्ब ये एंड में है, ये यहाँ है, ये यहाँ है। अच्छा यहाँ किस पार्ट में एरर गई, सी में एरर है, अभी मैं क्लियर करता हूँ, सी में एरर है। ये इसमें क्या किए हैं कि सिंगुलर Subject, सिंगुलर Subject और सिंगुलर वर्ब ये यहाँ आ गया, ठीक है, और वन ऑफ को पहले आ गया, तो वन ऑफ द स्टूडेंट्स हमने बताया था क्या, जब वन ऑफ वाला आएगा तो आगे रिलेटिव प्रोनाउन हु या जो दैट आएगा, हु या दैट, इसके बाद की वर्ब क्या होगी, प्लूरल होगी, है ना। ये देखिए प्लूरल तो है, ये क्या प्लूरल है, ये तो हम लोग पढ़ रहे थे। लेकिन इस स्ट्रक्चर में क्या हुआ कि ये जो सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब ये बिगिनिंग में नहीं आके एंड में आ रहा, तो फिर ठीक है ना, ये सिंगुलर Subject होगा, ये गाइज क्या है सिंगुलर आपका, ये सिंगुलर Subject होगा, तो फिर ये क्या होगी, ये सिंगुलर क्या हो गई, ये सिंगुलर आपकी वर्ब होगी, तो क्या नहीं प्लूरल नहीं होगी। तो पार्ट सी में एरर है, क्या करेंगे आप, आर को रिप्लेस करेंगे किससे, कमेंट बॉक्स में बताइए गाइस, कमेंट बॉक्स में आर को रिप्लेस करेंगे किससे, इज से। Yes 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 yes, clear हुआ, बहुत सिंपल है। तो वन आपको लेकर थ्री कॉन्सेप्ट हैं, आप एंड में कनेक्टेड रहना एंड तक, मैं ऑल द थ्री क्लियर करूंगा। चलिए क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन क्या लिखा है, there is, there is only one of the English teachers that dot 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 Ghanshyam Singh. अच्छा क्या एक चीज़ ध्यान देंगे, ये प्रीवियस क्वेश्चन नहीं है, इसको ना, इसको ना डिफ्रेंशिएट करना सीखिए। कैसे, इसमें ओनली आया है, वो केवल वन था, वन ऑफ था, और गाइस ये क्या है, ओनली वन ऑफ है, इस तरह से ध्यान देंगे। तो वन ऑफ में हम लोग कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोग, तो वन ऑफ में कितने कॉन्सेप्ट किए थे कमेंट बॉक्स में, वन ऑफ को लेकर जो एग्जाम में क्वेश्चन आते रहते हैं वहां से कितने कॉन्सेप्ट थे गाइस कमेंट बॉक्स में, yes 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 comment box में गाइस, यस यस थ्री थे, थ्री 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 थ्री। अब वो तो थ्री खत्म हो गए, फिनिश हो गए, लेकिन मैं एंड में एक बार और क्लियर करूंगा। वनली वन से बताइए, ये वनली वन है गाइस। अच्छा ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा, मैं एक बार कॉन्सेप्ट जरा क्लियर करता हूँ। यहाँ पे देखिए सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। और पीडीएफ के लिए गाइस नंबर है क्या, nine six two five eight triple one two five. Guys ये नंबर है, ये व्हाट्सअप ग्रुप है, यहाँ कॉल भी कर सकते हैं किसी डाउट के लिए। और ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पर आपको पीडीएफ और ये क्लास की नोटिफिकेशन, छोटे मोटे डाउट्स, करंट अफेयर, द हिंदू की वोकेबुलरी चलती रहती है। और इसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप है कौन सा, let's crack UPSC CSE Hindi, let's crack UPSC CSE Hindi भी टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ भी पीडीएफ मिलेगा। और इंग्लिश विद Ghanshyam सर ये भी टेलीग्राम है, वहाँ पर भी पीडीएफ मिलेगा।
सॉरी, हाँ चलिए हो गया। अब गाइस देखिए क्या कॉन्सेप्ट क्या कहता है, सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब और ओनली वन, ओनली वन जब स्टार्ट हो गए सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब और ओनली वन आपके बाद नाउन तो प्लूरल होगा, नाउन तो प्लूरल होगा, और जो ये रिलेटिव प्रोनाउन आएगा दैट हु विच के बाद ये, ये सिंगुलर subject होंगे, तो इनके बाद जो वर्ब आएगी वो क्या होगी, वो सिंगुलर होगी। तो क्या नहीं, प्लूरल नहीं होगी, प्लूरल नहीं होगी, ध्यान देंगे। यही कॉन्सेप्ट हम लोग अभी पीछे पढ़े थे, तो पीछे में क्या हो गया था, प्लूरल हो जा रहा था, लेकिन वहाँ, वहाँ केवल वन था, one of the, one of था, क्या नहीं, ओनली वन नहीं था गाइस, यहाँ पे ओनली वन है, ये कॉन्सेप्ट चेंज है। जब ओनली के साथ आएगा ओनली वन, आप सोचिए कि वो, वो वन ऑफ था और ये ओनली वन ऑफ है, ये क्या है, ओनली वन ऑफ है और वो वन ऑफ था। तो जब ओनली वन ऑफ आएगा, ओनली वन ऑफ आएगा और यहाँ पे क्या आ गया, सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब, तो फिर आगे ये रिलेटिव प्रोनाउन के बाद ये गाइस जो वर्ब आएगी, यह वर्ब क्या होगी, कमेंट बॉक्स में, यह वर्ब सिंगुलर होगी। और अगर प्लूरल है तो फिर क्या है, प्लूरल है तो रॉन्ग है। सेकंड देखिए, he is only one of the boys who has not come today guys, ये ठीक है, ये वर्ब सिंगुलर है, ये ठीक है। यही अगर, यही क्या जानते हैं, अगर ओनली हट जाता ना तो फिर, फिर आपको प्लूरल वर्ब लेना पड़ता, लेकिन ओनली लगने से आपको सिंगुलर लेना पड़ेगा। स्क्रीनशॉट ले लेंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर? अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है जी वाई Ghanshyam Singh यस, और गाइस अगर क्लियर नहीं है जी एन टाइप करें Ghanshyam Singh no comment box में। सभी बच्चे yes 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 yes. ये गाइस जानते हैं, इसको ऐसे डिफ्रेंशिएट करिए ना, वन ऑफ को लेकर आपने थ्री पढ़ा था, वन ऑफ को लेकर आपने कितना पढ़ा, थ्री। ये क्या है, ये ओनली वन ऑफ है, ठीक है। यहाँ पे आइए, ये आपका क्वेश्चन है, ये गाइज हो गया there is only one of, है ना, ओनली वन ऑफ है द english teacher that. अब, अब क्या, अभी मैंने क्या बताया गाइज, ये देखिए, ये singular subject singular verb only one of आया, तो ओनली वन ऑफ के बाद ये जो रिलेटिव प्रोनाउन आएगा गाइज, इसके बाद जो वर्ब आएगी कमेंट बॉक्स में बताइए, इसके बाद ये डैट के बाद यहाँ पे जो वर्ब आने वाली है इसका नंबर क्या होगा कमेंट बॉक्स में, इसका नंबर क्या होगा। सिंगुलर के लिए एस टाइप करो और प्लूरल के लिए पी टाइप करिए कमेंट बॉक्स में। Yes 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 yes, guys जानते हैं सिंगुलर होगा, सिंगुलर सिंगुलर सिंगुलर। और अगर यही ओनली हट जाए तो फिर प्लूरल हो जाएगा, जैसे ही ओनली हटेगा प्लूरल और जैसे ही ओनली लगेगा सिंगुलर, ये ध्यान रखेंगे एग्जाम में। यहाँ से क्वेश्चन आएगा, इस क्वेश्चन यहाँ से आएगा, सिंगुलर होगा। तो अब सिंगुलर वर्ब है कौन, आर तो प्लूरल है, होगा नहीं, हैव तो प्लूरल है, होगा नहीं, कैन के साथ एक और वर्ब चाहिए, और वर्ब तो यहाँ है नहीं क्योंकि कैन मॉडल होता है। फिर आपका राइट आंसर क्या है, इज है गाइज, इज है। क्लियर हुआ, क्लियर हो गया।
कि जो ओनली वन आएगा, ओनली वन अगर आया और ओनली वन से पहले अगर सिंगुलर subject, सिंगुलर subject और सिंगुलर वर्ब है तो ओनली वन से जब आएगा यहाँ तक ये, इसके बाद की जो गाइज वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी, है ना, सिंगुलर। तो ये इस ठीक है, इस ठीक है। अगर क्लियर है तो जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं गए G N Ghanshyam Singh no. चलिए टाइप करिए, मैं थोड़ा और क्वेश्चन करवाता हूँ। यहाँ पे आइए आप लोग, क्या है गाइज, यहाँ पे स्टार्ट करिए। There is, there is part A only one of his novels that are interesting part C no error part D. मैंने आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर दी है guys, come on come on fast comment box में। Yes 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 guys, hurry up. किस पार्ट में? सी में, सी में डर है। चलिए भाई, कुछ बच्चों ने कहा कि सर सी में है, ठीक है ठीक है। जो बच्चे कह रहे हैं सी में है, मीन्स की आंसर राइटिंग भी कर दें। Yes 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 yes, आपकी टाइम फिनिश गाइज, मैं बता रहा हूँ। जानते क्या है, देखिए ठीक है, ओनली वन आ गया, तो ओनली वन के पहले क्या आ गया, सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब। तो जब सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब आया तो ओनली वन ऑफ जब स्टार्ट हो जाएगा, क्या नहीं होगा, वन ऑफ नहीं होगा, only one of, only one of. तो गाइस जब ओनली वन ऑफ होगा तो ये जो ओनली वन ऑफ से आगे जो आपका ये subject बन रहा है, ये subject क्या होगा कमेंट बॉक्स में गाइज। अगर ओनली के पहले सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब है तो जो ओनली वन वाला क्लाज होगा दैट के साथ ये subject जो बनाएगा, इस subject का नंबर गाइज क्या होगा कमेंट बॉक्स में, इस subject का नंबर क्या होगा, सिंगुलर होगा, ठीक है। जब इस subject का नंबर सिंगुलर होगा तो आपको पता है कि ये फिर वर्ब क्या होगी कमेंट बॉक्स में, ये जो वर्ब है वर्ब का नंबर क्या होगा, सिंगुलर के लिए एस टाइप करिए, प्लूरल के लिए पी टाइप करिए कमेंट बॉक्स में। Yes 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 guys, जानते हैं सिंगुलर होगा। अभी है क्या ये, अभी गाइज प्लूरल है, है ना, आर क्या है, प्लूरल है, ठीक है। तो जब आर आपका प्लूरल है तो आपको करना क्या, मतलब सी पार्ट में एरर है, सी में एरर है, ये, ये आर को आपको पता है, आर को आपको रिप्लेस करना पड़ेगा किससे, इज से, तब आपका ठीक हो जाएगा। क्लियर हुआ? अब तो क्लियर हो गया। तो अगर क्लियर है गए तो जी, जी वाई Ghanshyam Singh यस, और अगर क्लियर नहीं है G N Ghanshyam Singh no. Guys जानते हैं Ghanshyam मेरा कोड है, मेरा कोड सभी बच्चे ध्यान देंगे, जो नए बच्चे हैं, नए बच्चों के लिए ये वन सितंबर से ना Unacademy पर ज्वाइन करने के लिए कोड लगेगा, फ्री क्लास के लिए भी कोड है। तो मेरा गाइज कोड क्या है, S P G H A N, ध्यान देंगे S P G H A N code है। और दूसरा कोड क्या है, Ghanshyam, G H A N S H Y A M guys, Ghanshyam, ये मेरा दो कोड है। कोड लॉगिन करेंगे तभी आपको क्लास फ्री वाला भी मिल पाएगा गाइज। चलिए हाँ गाइज, यहाँ पर क्या करेंगे, this is only one of, चलिए गाइज के लिए यस यस यस, मैं आपकी टाइमिंग स्टार्ट कर देता हूँ गाइज। क्या लिखा है, this is only one part A of Shakespeare's part B novels that are boring part C no error part D. Hurry guys comment box में, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में गाइस, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। Yes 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 guys, hurry up. किस पार्ट में एरर है, किस पार्ट में एरर है? यस यस यस, सी में है, सी में है, सी में, सी में, सी में। हाँ गाइस पता है, देखिए ध्यान देंगे, ठीक है। ओनली वन ऑफ द हुआ, ठीक है, ओनली वन ऑफ के पहले आपका subject सिंगुलर, वर्ब सिंगुलर, तो जब subject सिंगुलर वर्ब सिंगुलर तो ओनली वन ऑफ के बाद जो क्लास बन रही यहाँ दैट तक, ये जो आपका subject हो गया नया वाला subject, ओनली वन वाला subject. गाइस पता है ये subject क्या है? कमेंट बॉक्स में यह subject क्या है गाइस? यह subject आपका सिंगुलर है, तो फिर ये जो वर्ब होगी, वर्ब होगी, ये वर्ब आपकी क्या होगी? सिंगुलर होगी। अभी है क्या, ये प्लूरल है, तो सी पार्ट में एरर है। गाइस पता आपको क्या करना पड़ेगा? आर को रिप्लेस करना पड़ेगा किससे? कमेंट बॉक्स में बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए किससे रिप्लेस करना पड़ेगा? इज से, इज से, तब क्लियर थी। ये तो डन हो गया, ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल आपका डन होना चाहिए। चलिए गाइस अब की क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट चेंज है, कॉन्सेप्ट चेंज है, अब की ओनली वन से स्टार्ट है। इसके पहले, इसके पहले कैसे स्टार्ट था? सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब, तब ओनली वन था। अब की सीधा ओनली वन है, क्या करेंगे? Only one of the boys dot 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 not done the homework given yesterday. चलिए क्या करेंगे आप? Yes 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 yes. अगर आप ना ऑप्शन को देखें, एलिमिनेशन मेथड आप अपना लें तो फिर आप इजीली कर सकते हो guys. Elimination method, yes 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 yes. इसका कॉन्सेप्ट मैं करा दूं क्योंकि अच्छा गाइस जानते हैं वन ऑफ में, मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए आप लोग, मैंने अभी आपको क्या कराया था वन ऑफ, तो वन ऑफ में टोटल कितने कॉन्सेप्ट थे कमेंट बॉक्स में? वन ऑफ में टोटल कितने कॉन्सेप्ट थे कमेंट बॉक्स में गाइस? कितने थे पता है? थ्री थे, थ्री थे। और जो ओनली वन है इसमें टू है गाइस, तो एक तो हम लोग कर लिए ओनली वन वाला, एक वाला हम लोग कर लिए, यहाँ सिंगुलर subject और ये सिंगुलर वर्ब आ रही, वर्ब आ रही थी, तब क्या था? तब ओनली वन क्या होता था? सिंगुलर subject होता था। अब जरा इसके लिए पढ़ लीजिए कि ये क्या है गाइस। देखिए अगर ओनली वन आता है, ओनली वन ऑफ द, फिर प्लूरल नाउन है, तो ये सिंगुलर subject होगा, ये सिंगुलर subject होगा, फिर इनके साथ आपकी वर्ब क्या आएगी? सिंगुलर। इसका मतलब क्या हो गया कि ओनली वन, ओनली वन में स्ट्रक्चर तो दो होगा लेकिन कॉन्सेप्ट एक ही है कि ओनली वन में गए, अगर आपका सेंटेंस ओनली वन से शुरू हो गया, ठीक है, ओनली वन से शुरू हो गया, आगे आपका प्लूरल नाउन भी हो गया, तो फिर आगे आपकी जो वर्ब होगी गई, ये वर्ब, ये वर्ब क्या होगी? सिंगुलर होगी, ठीक है ना, ये वर्ब सिंगुलर होगी। तो फिर, तो फिर फर्स्ट नंबर क्या है? रॉन्ग है। और only one of his daughters is married, ये ठीक है, क्यों? क्योंकि जब ओनली वन से आपका स्टार्ट होगा तो ये जो पूरा सन, ये पूरा गए जानते <laughs> वही तो है, प्रेपोजिशन के पहले, प्रेपोजिशन के पहले आपका subject होता है, तो प्रीपोजिशन के पहले ओनली वन है तो इसका मतलब Subject आपका सिंगुलर है, तो फिर वर्ब आपकी क्या होनी चाहिए, सिंगुलर होनी चाहिए। तो ये सिंगुलर है तो ये राइट है, ये जो सिंगुलर है तो राइट है। और इसके पहले जो ओनली वन आ रहा था उसमें भी सिंगुलर वर्ब थी, उसमें भी गाइस सिंगुलर वर्ब थी, इसमें भी सिंगुलर है। इसका मतलब क्या कि अगर ओनली वन बिना क्लाज के आए तब भी सिंगुलर वर्ब, और ओनली वन क्लाज के साथ आए तब भी सिंगुलर वर्ब। ओनली वन वाला तो क्लियर गाइस, ओनली वन वाला तो एकदम डन है। अब जरा अपने क्वेश्चन पे आइए, ये क्वेश्चन आ गया आपका, क्या लिखा है ये, only one of the boys, only one of the boys dot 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 not done the homework given today guys. अब ये जो वर्ब आएगी कमेंट बॉक्स में बताइए, तो यहाँ जो वर्ब आप लेने वाले हो इस वर्ब का नंबर गाइज अगर सिंगुलर है तो एस टाइप करिए, प्लूरल है तो पी टाइप करिए कमेंट बॉक्स में। चलिए चलिए ऑप्शन छोड़िए, नंबर बताइए इस वर्ब का नंबर सिंगुलर और प्लूरल कमेंट बॉक्स में। Yes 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 guys जानते हैं क्या होने वाला है, एकदम आप राइट बोल रहे हो गाइज, इसका नंबर सिंगुलर ही होगा, क्योंकि ओनली वन, ओनली वन अगर दिखाई दे दिया, चाहे वो क्लाज में हो चाहे क्लाज में ना हो, वर्ब हमेशा क्या होगी ओनली वन के लिए, सिंगुलर होगी, है ना। तो सिंगुलर वर्ब कौन है, यही हैज़ तो है, हैव तो प्लूरल हो जाएगा, और कैन कुड तो ये तो मॉडल है, इनके साथ एक और वर्ब चाहिए, तो कैन के साथ तो डन आता नहीं है, कुड के साथ डन आता नहीं है, हैव के साथ डन आ सकता है, हैज़ के साथ तो हैव तो प्लूरल है। तो हमारा राइट आंसर क्या है गाइज, राइट आंसर हमारा बी है। सबका क्लियर। अच्छा एक चीज़ और, सेशन को सभी बच्चे, सेशन को सभी बच्चे लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। जितने बच्चे लाइक और शेयर नहीं किए प्लीज़ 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 सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे गाइज। अच्छा इसका स्क्रीनशॉट, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे कि ओनली वन आपके बाद नाउन तो प्लूरल होगा, लेकिन ये ओनली वन ऑफ और प्लूरल नाउन ये सब मिला के सिंगुलर Subject होंगे, तो आगे आपकी वर्ब क्या होगी, वर्ब आपकी क्या होगी, सिंगुलर होगी, ठीक है। चलिए और क्वेश्चन लीजिए, तो क्या लिखा है, only one of his sons part B have come no error part D. चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए, बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल और आप लोग बहुत अच्छे से कर सकते हो गाइस। हंड्रेड परसेंट डन करिए। Yes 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 guys, comment box में yes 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 guys. जानते हैं क्या, बिल्कुल आप ठीक करो गाइस, सी में एरर है, सी पार्ट में एरर है, मीन्स क्या आंसर राइटिंग हो जाए गाइस, सी पार्ट में एरर है, बिल्कुल ठीक है, हैव कम है, क्या हो जाएगा, हाँ गाइस जानते हैं, we should replace have with what, has के साथ, मतलब हैव को हमको हैज से रिप्लेस कर देना होगा। क्यों, क्योंकि जो only one of, only one of his sons है, इतना बड़ा Subject, ये Subject आपका क्या है गाइस, Subject आपका नंबर इसका क्या है, सिंगुलर है।
सॉरी गाइस, तो वर्ब का नंबर क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। अभी है क्या, प्लूरल है तो फिर रॉन्ग है, सिंगुलर मतलब है, सिंगुलर मतलब है गाइस, क्लियर। अगर क्लियर है तो G Y Ghanshyam Singh yes, clear नहीं है तो G N Ghanshyam Singh no. अब गाइस स्क्रीनशॉट ले लें, आज आपने जो पढ़ा है टोटल कितने कॉन्सेप्ट पढ़े गाइस कमेंट बॉक्स में स्क्रीनशॉट ले लेंगे। और पीडीएफ के लिए मैं नंबर बता देता हूँ, nine six two five eight triple one two five guys, ये व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं, यहाँ भी पीडीएफ है। और पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, let's crack UPSC CSE Hindi Telegram group है, यहाँ भी है, और इंग्लिश विद Ghanshyam सर यहाँ भी पीडीएफ आपको मिलेगा। ये देखिए टोटल ना आपने आज पता फाइव कॉन्सेप्ट, आपने टोटल आप जो आपने पढ़ा है गाइज, ये फाइव कॉन्सेप्ट हैं, पाँच कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है, जिसमें अगर हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे, अगर हम लोग डिफ्रेंशिएट कर दें कि फाइव कॉन्सेप्ट में क्या क्या आपने पढ़ा, वन आपको लेकर थ्री है गाइज, देखिए one of, one of number one, फिर गाइज वन ऑफ नंबर टू और वन ऑफ नंबर थ्री, मतलब वन ऑफ को लेकर आपने थ्री पढ़ा है और वनली वन ऑफ को लेकर आपने टू पढ़ा है। अभी ऑल द फाइव क्लियर होगा और आपके दिमाग में ना मैं एक चिप लगा दूँगा जो कभी ख़राब नहीं होगी, नेवर। और आप ना मतलब इसको कहते हैं घोल के पिला देना, पढ़ाया तो मैंने ज़रूर, लेकिन अब मैं आपको घोल के पिलाने वाला, यू विल नेवर फॉरगेट, आप कभी नहीं भूलोगे और एग्जाम में पता आप हंड्रेड परसेंट डन कर पाओगे। चलिए एक बार थोड़ा स्टार्ट कर देते हैं। चलिए पहले जो इजी है वहाँ से स्टार्ट करेंगे। देखिए इजी, इजी मतलब क्या जानते हैं, ओनली वन ऑफ, ध्यान देंगे गाइस, only one of plural noun, ये सिंगुलर Subject होंगे, तो फिर इनके साथ वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। देखिए क्या है, only one of his daughters are married, ये रॉन्ग है, ये आर मैरिड रॉन्ग है, only one of his daughters is married, ये ठीक है। मतलब क्या हुआ कि अगर ओनली वन ऑफ आपका Subject बनता है तो फिर, तो फिर नाउन तो प्लूरल होगा, इसके बाद नाउन प्लूरल होगा, बट वर्ब क्या होगी, वर्ब सिंगुलर होगी। इतना क्लियर। ये अगर कहीं एक एक कॉन्सेप्ट लेंगे, पहले फोर से स्टार्ट गए, सबसे पहले रुकिए मैं सब ना इसको डस्ट कर देता हूँ, जो इजी है इजी से स्टार्ट करेंगे। फाइव कॉन्सेप्ट दिमाग में रख लेना है। तो मैं फोर से सिखा रहा था कि जो ओनली वन ऑफ आएगा आगे प्लूरल नाउन होगा, लेकिन Subject के वो Subject सिंगुलर होगा, तो आगे वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। ये देखिए only one of his daughters is married, ये ठीक है, इज है, ठीक है, ये, ये राइट है, डन। अगर डन है, अगर आपको ये क्लियर हो गया कि ओनली वन ऑफ Subject आया, नाउन तो प्लूरल होगा लेकिन वर्ब सिंगुलर होगी गाइस, वर्ब सिंगुलर होगी। अगर ये डन है तो जी वाई टाइप करिए, तो जी वाई टाइप करिए, जिनका डन नहीं है जी एन टाइप करिए, Ghanshyam Singh नो।
Yes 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 yes. अच्छा गाइस अब जानते हैं, चलिए ठीक है, क्लियर है। अब जरा ओनली वन को जरा दूसरा लीजिएगा। देखिए सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब, इसके बाद ओनली वन ऑफ आएगा, और तो प्लूरल नाउन तो होगा, आगे रिलेटिव प्रोनाउन आएगा, दैट आएगा, विच आएगा, हु आएगा, लेकिन यह भी सिंगुलर ही subject होते हैं, इनके साथ वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। अब देखिए क्या है, इसके पहले वाला क्या था, यहाँ शुरू था, only one of his daughters यहाँ शुरू था। अब की क्या है कि सिंगुलर subject सिंगुलर वर्ब, फिर ओनली वन ऑफ आएगा। तो गाइस इस कंडीशन में भी ये जो वर्ब आएगी, ये वर्ब का नंबर क्या होगा कमेंट बॉक्स में, इस वर्ब का नंबर क्या होगा, सिंगुलर ही होगा गाइस। क्लियर हुआ, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ गाइस। तो मतलब अभी आप देखेंगे, एक सेकेंड रुकिए, दो तो एकदम डन है, ओनली वन ऑफ वाला एकदम डन गाइस। ये देखिए she is only one of his daughters that are shy, तो गाइस यहाँ आर साई ना होगे क्या होगा, इज होगा। क्यों, क्योंकि ओनली वन आ गया, ओनली वन ऑफ, तो ये तो हमेशा सिंगुलर ही होते हैं, चाहे इनके पहले एक और क्लाज आए तब भी, भी सिंगुलर होगा, या इनके पहले यहाँ पे ध्यान देंगे, या इनके पहले कोई क्लाज ना आए तब भी, भी ये सिंगुलर होते हैं। मतलब इतना तो पक्का हो गया कि अगर हमारा subject ओनली वन ऑफ है, चाहे वो क्लाज में आए चाहे बिना क्लाज के, उसके साथ हमेशा वर्ब क्या होगी, कमेंट बॉक्स में गई, वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। इतना डन। फाइव कॉन्सेप्ट में दो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने डन कर लिया। अब, अब गाइस जरा यहाँ पे आइए, ये, ये इतना हमारा है किसके लिए, वन ऑफ। तो गाइस मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि वन ऑफ के बाद नाउन क्या होगा, प्लूरल होगा, नाउन प्लूरल होगा, बट इनके साथ सिंगुलर, सिंगुलर वर्ब आते गए। एग्जाम्पल देखिए, one of his daughters is married, तो वन ऑफ आया, ठीक है, आने दीजिए, नाउन प्लूरल हो गया, ठीक है, वर्ब क्या होगी, सिंगुलर होगी। ये क्लियर गई। सबसे पहला टुडेज फर्स्ट कॉन्सेप्ट यही था। क्लियर, अगर कहीं क्लियर है तो जी वाई टाइप करिए, Ghanshyam Singh यस। क्या है, अरे one of, one of plural noun singular, singular verb, one of plural noun singular verb, clear, ठीक है। अच्छा अब जरा वन ऑफ का जरा दूसरा कॉन्सेप्ट समझिएगा। अब की वन ऑफ आ रहा, अब की वन ऑफ, लेकिन इस वन ऑफ के पहले जानते क्या हो रहा, सिंगुलर subject है, सिंगुलर वर्ब है। तो गाइस जब वन ऑफ के पहले, मेरी बात ध्यान देंगे, अच्छा पहले कॉन्सेप्ट से इसमें दो दो चेंजिंग होगी। देखिए अब की क्या होने वाला वन ऑफ के साथ गई, अब की वन ऑफ के साथ क्या होगा कि अब की वन ऑफ के पहले सिंगुलर subject आएगा और सिंगुलर वर्ब आएगी, और वन ऑफ के बाद आगे रिलेटिव प्रोनाउन दैट, हु या विच भी आएगा। दो दो, दो दो चेंजिंग है। यहाँ देखिए क्या है, यहाँ पे she is, she is one of his daughters who are shy. अब यहाँ जो गाइज हु के बाद जो वर्ब आएगी, ये वर्ब ये प्लूरल होगी। कैसे आपको पता चलेगा? अब देखिए ये, ये जो स्टार्ट है ना वन ऑफ, ये वन ऑफ हिज डॉटर्स, तो गाइज पता है इसके पहले में क्या है, कहीं हु नहीं है, देखिए कहीं हु, कहीं दैट, कहीं विच नहीं, मतलब रिलेटिव प्रोनाउन है ही नहीं। रिले जो पहला कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़े हैं one of his daughters is married, इसमें कहीं हु है नहीं है, कहीं दैट है बिल्कुल नहीं है। एक चीज़ और भी नहीं है, इसके बिगिनिंग में सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब भी नहीं है। यहाँ देखिए सी इज, इसमें कहाँ सी इज है, न कोई सिंगुलर Subject न कोई सिंगुलर वर्ब है। तो गाइस जब, जब अब यहीं पे समझना है कि अगर आपका वन ऑफ आया, वन ऑफ आया, लेकिन वन ऑफ के पहले अगर सिंगुलर Subject और सिंगुलर वर्ब है तो फिर वन ऑफ के बाद जो ये वर्ब आएगा ये क्या होगा, ये प्लूरल होगा। लेकिन यहाँ देख रहे थे यहाँ ये वर्ब सिंगुलर है, क्यों? क्योंकि पहली बात तो यहाँ कोई रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है, और दूसरा क्या है, इसके पहले कोई सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब भी नहीं गई। दो क्लियर, वन ऑफ का अगर दो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो कमेंट बॉक्स में जी वाई लिखिए आप लोग। वन ऑफ को लेकर गए आपके एग्जाम में थ्री टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, अगर दो क्लियर है तो जी वाई, और अगर नहीं है तो जी एन टाइप करिए, Ghanshyam Singh नो, और अगर क्लियर है Ghanshyam Singh yes, yes guys, जी मेरा नाम है और वाई यस के लिए है, Ghanshyam Singh डन है। चलिए अब जरा थर्ड में देखिए क्या क्या है। थर्ड क्या है, वन ऑफ आएगा आने दीजिए, प्लूरल नाउन आएगा आने दीजिए, रिलेटिव प्रोनाउन आएगा दैट आने दीजिए, फिर प्लूरल वर्ब आएगा। तो ये तो हम लोग अभी पढ़े हैं, अभी हम लोग पढ़े हैं कि वन ऑफ प्लूरल नाउन आ गया, रिलेटिव प्रोनाउन आ गया, तो आगे जो वर्ब होगी प्लूरल होगी, लेकिन इसके बाद फिर एक वर्ब आएगी और यह वर्ब क्या हो जाएगी, सिंगुलर हो जाएगी। अभी आप देखिए ये है ना, one of the girls who give, यहाँ पर देखेंगे यहाँ पे तो guys one of the girls आ गया, रिलेटिव प्रोनाउन हु आ गया, ये वर्ब प्लूरल है, यही तो हम लोग पढ़ रहे थे, ये वर्ब प्लूरल है। और इसके बाद वाली ये जो वर्ब है सिंगुलर है, क्यों? क्योंकि इसके बाद का जो Subject है रिया, यही Subject है गाइस, ये यही रिया Subject है। तो जब Subject सिंगुलर है तो ये वर्ब क्या हो जाएगी, सिंगुलर होगी। क्लियर हुआ? तो अब अब गाइस अगर आप ध्यान दें ना, अगर आप ध्यान दें कि जो वन आपका कॉन्सेप्ट नंबर टू और थ्री है, सारी चीज़ें वही स्ट्रक्चर में चेंज हुआ है, कॉन्सेप्ट वही गई। देखिए क्या है, अब मेरी बात ध्यान देंगे, जो, जो वन आपका जो सेकेंड है गाइस, यहीं पर सी इज है, यहीं पर सी इज है, मतलब सिंगुलर Subject सिंगुलर और बिगिनिंग में है तब वन ऑफ है। लेकिन वन ऑफ का जो थर्ड है ये क्या कह रहा है कि आपका जो सिंगुलर Subject है सिंगुलर वर्ब ये एंड में है, लेकिन है सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब। और जो ये वन आपके बाद के, वन आपके साथ वाला जो रिलेटिव प्रोनाउन है इनके साथ तो प्लूरल ही वर्ब है। तो यही तो यहाँ भी हो रहा है कि ये जो वन आपके साथ, वन आपके साथ ये जो, ये जो है यहाँ पे देखेंगे वन आपके साथ, वन आपके साथ जो रिलेटिव प्रोनाउन है तो ये वर्ब तो प्लूरल यहाँ ठीक ही है, तो वर्ब तो यहाँ भी प्लूरल, वर्ब यहाँ भी प्लूरल है, वही वही है। अब इसमें क्या है इस वाले में कि सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब पहले है और यहाँ पर सिंगुलर Subject सिंगुलर वर्ब क्या है बाद में है। क्लियर हो गई?
सबका क्लियर हुआ? स्क्रीनशॉट ले लेंगे सभी बच्चे, और सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर नहीं करने, सॉरी सभी बच्चे सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर देंगे। अगर आपने कर दिया तो ठीक है, नहीं किया है तो सेशन को सभी बच्चे लाइक और शेयर। गाइस जानते हैं आपकी तरफ से यही यही हमारा इनाम है, यही सैलरी है, लाइक और शेयर, लाइक और शेयर गाइस ज़रूर कर दीजिए आप लोग, भूलिए मत, ठीक है। चलिए अब मैं थोड़ा आप लोग को इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूँ। गाइस जानते हैं डेली मेरी थ्री फ्री लाइव क्लासें गाइस, डेली मेरी थ्री फ्री लाइव क्लासेज हैं। पहला क्लास टेन थर्टी ए एम पर लगता है यूट्यूब पर, चैनल का नाम क्या है, compulsory English by Ghanshyam Singh, ठीक है। यहाँ पे आप थोड़ा और क्लियर देखिए, नहीं गाइस यहीं पे देखना पड़ेगा। जो फर्स्ट क्लास जो लगता है टेन थर्टी ए एम को यूट्यूब पर, compulsory English by Ghanshyam Singh. Second class अभी तुरंत इलेवन थर्टी यूट्यूब पर लाइव होगा इस तुरंत लाइव होगा इलेवन थर्टी यूट्यूब पर। इसका चैनल का नाम क्या है, M C Qs on English by Ghanshyam Singh. और जो थर्ड क्लास ट्वेल्व पी एम पर डेली Unacademy के लर्निंग ऐप पे गाइज होगा। तो आप मुझे Ghanshyam Singh को, Ghanshyam Singh को मुझे सर्च करेंगे कहाँ, upsc CSE में सर्च करके फॉलो कर लेंगे। लेकिन अब पता है आपको कोड भी मेरा एंटर करना पड़ेगा। तो एक तो मेरा कोड Ghanshyam है गाइज, है ना, एक तो मेरा कोड है Ghanshyam है Ghanshyam, और दूसरा मेरा कोड है S P G H A N, S P G H A N. ये दोनों में से कोई भी कोड एंटर कर देंगे वो लॉगिन आप कर सकते हैं। फ्री क्लास में भी आपको लॉगिन करना पड़ेगा, तो मेरा कोड अप्लाई करना ना भूलें। गाइस मैं बता रहा था इसके बाद की तुरंत class M C Q on English by Ghanshyam Singh ये लाइव होने वाली है वोकैब की। तो अगर आपको अपनी वोकैबुलरी को बूस्ट करना है, तूफानी रफ्तार से बढ़ाना है, तो फिर आप इस क्लास को जरूर लीजिए। हाफ एन आवर गाइस, आधे घंटे का सेशन होता है ये, because words are the most important. Words सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अगर आपके पास वर्ड्स नहीं है तो कुछ भी नहीं लिख पाओगे। Essay, précis, comprehension, grammar part कुछ भी नहीं होगा। यहाँ पे सीखते क्या है, एंटोनिम सीखेंगे फाइव मार्क्स, सिनोनिम्स फाइव मार्क्स है, होमोफोन्स फाइव मार्क्स है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो प्रेसी राइटिंग में काम करता है गाइस। और प्रेसी राइटिंग कितने मार्क की, सेवेंटी फाइव मार्क की है गाइस। तो ओवरऑल ये जो सेशन है नाइन्टी मार्क्स का है, बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। इसमें क्या सीखते हैं, प्रीफिक्सेस हैं, प्रीफिक्सेस, सफिक्सेस, रूट वर्ड। मैं आपको एक प्रीफिक्स पढ़ाऊंगा और आपका जानते हैं ऑलमोस्ट फिफ्टी वर्ड्स क्लियर हो जाएगा। और ये वर्ड आप कभी भूलने वाले नहीं है गाइस। जानते हैं क्यों? क्योंकि ये मैं साइंस पढ़ा रहा हूँ, मैं लर्न नहीं करवा रहा हूँ। एक प्रीफिक्स पढ़ाऊंगा, फटाफट उसके आप सिनोनिम्स कर लेंगे, फटाफट एंटोनिम भी कर पाएंगे गाइस, ठीक है। और आज की next class live narration A to Z for all exams, ये ट्वेल्व पी एम पर लाइव होगी Unacademy के लर्निंग ऐप पर। Ghanshyam Singh को upsc CSE में सर्च करके फॉलो कर लेंगे। और कोड आप जानते हैं S P G H A N, ये मेरा कोड है, और या जी एच गई ए एन है ये, और या तो Ghanshyam मेरा कोड है ये, ये दोनों में से कोई भी आप लॉगिन करेंगे तो इससे आपको फ्री लाइव क्लास मिल जाएगी गाइस। अब टेंस का महाकुंभ, ये तो संडे को चलने गए, संडे को टेन थर्टी ए एम, ध्यान देंगे, संडे को ten thirty A M to four thirty P M free live class है संडे को। टेंस का महाकुंभ गए, tense A to Z, tense A to Z सभी एग्जाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ए टू जेड है, इसको आप लोग संडे को ज्वाइन करेंगे टेन थर्टी ए एम पर यूट्यूब पर। अब सॉरी यूट्यूब पर नहीं गाइस, Unacademy के लर्निंग ऐप पर। यहाँ पे आप आइए, अगर गाइस जानते हैं सी एस सी आपका ड्रीम है, आप क्रैक करना चाहते हैं तो आपको Subscription जरूर लेना चाहिए। या तो आप प्लस का ले लो या तो आप आइकॉनिक ले लो। आइकॉनिक बेटर है, उसकी फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा है लेकिन वो बेटर है प्लस से। तो गाइस अब प्लस की जो फ़ी है ट्वेल्व मंथ की कितनी है, forty four thousand five hundred fifty rupees guys. Twenty four month की कितनी है, सिक्सटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड है। और अच्छा इसमें पता है ऑप्शनल Subject इंक्लूड नहीं, ऑप्शनल का Subscription आपको अलग से लेना पड़ता है। यहाँ पे ध्यान देंगे आइकॉनिक के गाइस ट्वेल्व मंथ की फ़ी कितनी है, sixty two thousand five hundred fifty rupees. Twenty four month की जो फ़ी है ninety six thousand three hundred. Thirty six month की जो फ़ी है one lakh twenty six thousand guys nine hundred है। और ये फ़ी क्या है, टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद है। डिस्काउंट आपको कब मिलेगा, जब मेरा कोड Ghanshyam आप यूज करेंगे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही साथ आप मुझसे डायरेक्टली जुड़ पाएंगे। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है ट्वेंटी सेवन ईयर्स का, यह आपके सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। और जानते हैं आइकॉनिक टी आइकॉनिक Subscription में आपको एक आइकॉनिक टीम मिलती है। तो इस टीम के जो मेंबर हैं ऑलरेडी कुछ मेंबर सी एस सी के टॉप रैंकर्स रह चुके हैं गाइस, कुछ मेंबर क्या हैं सी एस सी क्वालिफाइड गाइस, कुछ मेंबर क्या हैं कि जो सी एस सी के Subject उसमें बहुत एक्सपर्ट है। ये आपकी टीम टीम होगी, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके साथ काम करेगा। जानते हैं इनके साथ मतलब अगर आपने आइकॉनिक Subscription लिया तो सबसे पहला बेनिफिट क्या होगा कि जो two to three years beginning का हम इधर उधर भटकते हैं, ये आपका वेस्ट नहीं होगा, ये बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। ये जो सिलेक्शन दो से तीन साल बाद होने वाला वो दो से तीन साल पहले भी हो सकता है। जो सिलेक्शन की चांसेस बहुत कम या नहीं होने वाला उसकी पॉसिबिलिटीज बहुत बढ़ जाएगी। और सेकंड, आप टॉप रैंकर्स बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जानते हैं ये जो ना सी एस सी में जो आपकी टीम होगी उसमें कुछ मेंबर ऑलरेडी टॉप रैंकर्स हैं, तो ये बताएंगे कि टॉप कैसे करते हैं, ये बताएंगे। आप फर्स्ट अटेम्प्ट में भी क्लियर कर सकते हैं और आप अपना सिलेक्शन ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट डन कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको गाइस आइकॉनिक Subscription लेना पड़ता है। मेरा कोड आप Ghanshyam जरूर यूज करें ताकि मुझसे आप डायरेक्टली जुड़ पाएंगे। और यहाँ पे देख पा रहे हैं कि गाइस ऑप्शनल है, ये ट्वेल्व मंथ की जो फ़ी है twenty four thousand seven hundred fifty rupees guys. और ये फ़ी क्या है, टेन परसेंट डिस्काउंट के बाद है। डिस्काउंट आपको कम मिलेगा जब Ghanshyam कोड आप यूज करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मिशन टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का बैच स्टार्ट हो चुका है। टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए अगर आप देख रहे हैं तो वो भी बैच स्टार्ट है। Compulsory English का बैच स्टार्ट होने वाला है बहुत ही जल्दी इसी दिसंबर में। तो गाइस अगर आप पेड क्लास में मुझसे पेड क्लास में गारंटी वाली हंड्रेड परसेंट गारंटी वाली इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं, Ghanshyam कोड का यूज करिए, Subscription लीजिए, नया बैच मिलेगा बिल्कुल।
और आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, मुझसे डायरेक्टली जुड़ने का मौका भी गाइज मिलेगा। तो अगर आप सी एस सी को लेकर सीरियस हैं तो आप Subscription जरूर लें, Ghanshyam कोड का गाइज जरूर यूज करें। और जाते जाते मैं बता दूं, इसके बाद वाली क्लास गाइज, इसके बाद की जो क्लास है M C Qs on English by Ghanshyam Singh YouTube पर लगेगी, है ना। यहाँ पे वोकैब, हम लोग वोकैबुलरी सीखेंगे, वर्ड पावर को बढ़ाएंगे, बूस्ट करेंगे। और फिर उसके बाद तुरंत Unacademy पर नरेशन की क्लास ट्वेल्व पी एम को ये लाइव होगी गाइज। तो, अ, सेशन को सभी बच्चे लाइक और शेयर कर देंगे। ये मेरा नंबर है nine six two five eight triple one two five. अगर कोई डाउट होता है तो आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। यहाँ पीडीएफ भी है और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम लिंक है कौन सा, Let's Crack UPSC CSE Hindi भी है, इंग्लिश विद Ghanshyam सर, वहाँ पर भी पीडीएफ आपको गाइज मिलेगा। तो अब हम लोग तुरंत चलते हैं कहाँ पर, ये M C Qs on English by Ghanshyam Singh YouTube पर नेक्स्ट चैनल पर वोकैब करेंगे। Thank you for watching and supporting. Session को लाइक और शेयर आप जरूर, लोग जरूर करेंगे। Thank you guys, thank you very much. मिलते हैं तुरंत।